आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग जूनियर हाई स्कूल के लिए प्रैक्टिस सेट थ्री है वो डिस्कस करने वाले हैं और ये आपका Youth competition का जो पब्लिकेशन है उसका प्रैक्टिस सेट है। तो ये थर्ड नंबर का प्रैक्टिस सेट है। इससे पहले हम घटना चक्र के हैं ट्वेंटी mock test हैं वो बिल्कुल कंप्लीट करा चुके हैं। आप प्ले लिस्ट में जाके उनको देख सकते हैं। और जो एसएसटी के टेस्ट हैं जिनका सब्जेक्ट सोशल साइंस है उनके लिए भी mock test प्ले लिस्ट में है, तो आप उनको भी देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, आपदा प्रबंधन में उनके योगदान के लिए किस संस्था को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से पुरस्कार 2021 है वो प्रदान किया गया है। यहाँ पे पूछा क्या गया है किस संस्था को, ना कि व्यक्ति को। तो संस्था में राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, sustainable environment environment and ecological development society यानी सीड्स को दिया गया है। और व्यक्तिगत स्तर पर यह दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई। इस रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो इस पासपोर्ट रैंकिंग रिपोर्ट में शीर्ष तीन स्थान एशियाई देश हैं, यानी पहले तीन स्थानों पर एशियाई देश हैं। रिपोर्ट में भारत का भारत को पचासीवें स्थान पर रखा गया है। रिपोर्ट में जापान पहले और अफगानिस्तान अंतिम स्थान पर है। तो इस इसमें जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसमें सभी कथन है वो बिल्कुल सही है। पहले तीन स्थान हैं वो एशियाई देशों के हैं और भारत को रैंक मिली है वो एट्टी फिफ्थ है और रिपोर्ट में जापान पहले स्थान पर है और अफगानिस्तान अंतिम स्थान पर है, यानी एशियाई देश ही लास्ट स्थान पर है इसमें। नेक्स्ट है, सरकार ने लोकसभा और विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की सीमा में 10 परसेंट की बढ़ोतरी की है। इस बढ़ोतरी के बाद विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की समय सीमा अब कितनी है, यानी 10 परसेंट बढ़ा दी है, तो अब एक एमएलए को कितना वो है खर्च करने का वो उसको अनुमति है, तो वो कितनी है? राइट आंसर इसमें हो जाएगा तीस लाख अस्सी हज़ार रुपये, यानी थर्टी पॉइंट एट ज़ीरो लाख रुपए है, ये उसकी सीमा है, वो अपने इलेक्शन पर इतने खर्च कर सकता है। नेक्स्ट है, मुक्त आकाश संधि यानी ओपन स्काई ट्रीटी हाल ही में हाल के दिनों में सुर्खियों में रहा रही है। संधि है ये सुर्खियों में रही। संधि के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो पहला कथन देखते हैं इसमें। पहला कथन क्या है? यह संधि अमेरिका और रूस सहित 35 देशों के बीच हवाई निगरानी से संबंधित है। रूस और अमेरिका इस संधि से अलग हो, हो गया है, अलग हो गए हैं और इस संधि में नाटो के सदस्य देश भी शामिल हैं। इसमें जो हिंदी है वो थोड़ी गलत लिखी है। थ्री का इसमें राइट जो आंसर हो जाएगा वो सॉरी फोर नंबर का सवाल है, तो फोर में आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। इसमें एक दो तीन तीनों ही कथन इसमें बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, जनवरी 2021 में आयोजित सत्तरवें स्कॉच चैलेंजर अवार्ड में किस संगठन को ई गवर्नेंस में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन प्राप्त हुआ है? तो इसमें जो राइट आंसर फाइव में राइट आंसर आपका हो जाएगा option C option C right answer है। जनजातीय मामलों का मंत्रालय है, इसको स्कॉच अवार्ड है ये दिया गया है ई अभिशासन के लिए। तो पाँच का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है social entrepreneurship of the year 2020 award से सम्मानित किया गया है, किसको सम्मानित किया गया है? तो सिक्स में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अशरफ पटेल को। अब ये अशरफ पटेल है, इनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर शहरों की सूची में शामिल किया गया है? तो सेवन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक और दो इन दो को यानी ग्वालियर और ओरछा को इसमें शामिल किया गया है। और ये यूनेस्को ने अपने अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत इन दोनों शहरों को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। तो ध्यान रखना है, अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत इनको किया गया है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस है ये तीन दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नाइन नंबर का सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में माल ढुलाई के लिए विशेष रेल मार्ग न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया। इस रेल मार्ग के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो नाइन का right answer option option D इसमें हो जाएगा। ऑप्शन डी क्या है? एक और दो तीन, यानी तीनों कथन सही हैं। तो देखते हैं कथन क्या है। देश में दो डेडिकेटेड फ्रेट फ्रेट कॉरिडोर गलियारे तैयार किए जा रहे हैं। दूसरा कथन है न्यू भापुर न्यू खुर्जा खंड यानी ईडीएफसी का है, ईडीएफसी का हिस्सा है, यानी ये न्यू न्यू भापुर न्यू खुर्जा खंड है, ये ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का हिस्सा है। तीसरा कथन क्या है? वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर में गुजरात के मुंद्रा, कांडला, पिपावाव, दाहेज, हजीरा हजीरा के बड़े बंदरगाह के लिए फीडर मार्ग होंगे। तो देखिए ये सभी कथन हैं वो बिल्कुल सही हैं, तीनों कथन सही हैं। नेक्स्ट है, विश्व में किसी भी देश में सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा किस देश के प्रधानमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? आ सकता है ये सवाल करंट अफेयर का है। तो यहाँ पे जो टेन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये बहरीन के वो थे प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने धम्म चक्र प्रवर्तन धम्म चक्र पवन सूत्र धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया था। तो यानी ये पाल प्राकृतिक में है और ये इसका हिंदी वर्जन है, देवनागरी है। तो इलेवन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सारनाथ में इन्होंने पहला अपना धर्म धम्म प्रवर्तन चक्र है वो इन्होंने किया था। नेक्स्ट है, खगोलविद वराहमिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार से संबंधित हैं? तो वराहमिहिर और कालिदास ये संबंधित हैं विक्रमादित्य, देखिए विक्रमादित्य तो भारतीय इतिहास में सोलह विक्रमादित्य हुए हैं, लेकिन यहाँ पे ए विक्रमादित्य दिया है तो राइट आंसर ऑप्शन ए ही हो जाएगा, लेकिन सोलह विक्रमादित्य हैं भारतीय इतिहास में, और अंतिम विक्रमादित्य था वो था हेमू, और जिसकी लड़ाई होती है, हेमू की लड़ाई किससे होती है, तो आप इस चीज़ को देखना ज़रूर। हेमू है वो अंतिम विक्रमादित्य था भारतीय इतिहास में, और जो कालिदास और बराहमिहिर है ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो गुप्त का गुप्त शासनकाल में चंद्रगुप्त द्वितीय था उसके काल से संबंधित हैं, उसके ये जो प्रमुख विद्वान उसकी सभा में थे उनसे संबंधित है ये, तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोह और रक्त की नीति किसने अपनाई थी? तो लोह और रक्त की नीति है वो अपनाई थी बलबन ने, ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी बहुत ही स्ट्रिक्ट इसकी पॉलिसी थी। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसको जाता है? तो देखिए भक्ति आंदोलन की शुरुआत है वो दक्षिण दक्षिण भारत से ही होती है, लेकिन उत्तर भारत में लाने का श्रेय जाता है रामानंद को, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो विरूपाक्ष मंदिर है ये अवस्थित है कहाँ पर? ये हम्पी में स्थित है। हम्पी विजयनगर की राजधानी थी और ये विजयनगर से संबंधित है। विरूपाक्ष मंदिर है ये भी विजयनगर के शासकों ने ही बनवाया था और ये कर्नाटक में स्थित है और ये भगवान शिव को समर्पित है, ना कि विष्णु को। यहाँ पे ध्यान देना है, विरूपाक्ष मंदिर है ये शिव को समर्पित है, ना कि विष्णु को। नेक्स्ट है, भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया था? अब तो भारत में काजू की शुरुआत है वो करवाई गई थी पुर्तगालियों के द्वारा, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। यानी भारतीय कृषि में पुर्तगालियों की एक महत्वपूर्ण then है। भारत में तंबाकू, मूंगफली, आलू, लाल मिर्च, मकई, टमाटर, शकरकंद, चीकू, काजू, अमरूद, पाइनएप्पल, शरीफा, ये सब पुर्तगालियों के द्वारा भारत में लाए गए थे। और पुर्तगाली भारत में पहली प्रिंटिंग प्रेस और जहाज निर्माण उद्योग इनको भारत में लेकर के आए थे। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह पुनर्विवाह अधिनियम 1856, जिसे अधिनियम जिसे अधिनियम पंद्रह अठारह सौ छप्पन भी कहा जाता है, जुलाई छब्बीस जुलाई अठारह सौ छप्पन को लागू किया, जिसे किसके द्वारा पारित किया गया था? तो 17 का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी कैनिंग। देखिए अठारह सौ छप्पन तक डलहौजी भी था, लेकिन डलहौजी के समय ये नहीं हुआ है, ये कैनिंग के समय हुआ है। जैसे ही अठारह सौ छप्पन तक डलहौजी रहता है, सत्तावन में जो अठारह सौ सत्तावन का क्रांति है, स्वतंत्रता संग्राम संघर्ष संघर्ष है वो शुरू होता है, तो वो भी कैनिंग के समय होता है। तो छप्पन तक डलहौजी रहता है, छप्पन में ही आ जाता है कैनिंग, और कैनिंग के समय ही हिंदू विवाह पुनर् अधिनियम है ये पारित किया गया था। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना है वो की थी ऑप्शन सी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और अठारह सौ सॉरी 1875 में गिरगांव मुंबई में इन्होंने इसका, इसकी शुरुआत है वो की थी 10 अप्रैल को। और धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक रूप से एक सूत्र में बांधना था इनको भारतीय समाज को, और पाश्चात्य प्रभाव जो निगेटिव प्रभाव था उसको कम करना था। इस आंदोलन का ये उद्देश्य था। और नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया था? तो असहयोग आंदोलन है इसको वापस ले लिया गया था 19 में राइट आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा। फरवरी 1922 को ये वापस ले लिया गया था, 4 फरवरी 1922 को। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खुदाई खोज किसने की थी? तो ये किसने की थी? 20 में जो राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए इसमें 4 फरवरी को आप, पहले मैं आपको यहाँ पर डेट क्लियर कर देती हूँ एक बार। असहयोग आंदोलन वापस लेने की बात है तो 5 फरवरी डेट इसमें सही होगी, 5 फरवरी 1922 को। लेकिन जो घटना हुई थी चौरा चौरी चौरा की वो 4 फरवरी को हुई थी। तो यानी आंदोलन वापस अगले दिन लिया गया है, घटना 4 को होती है और वही डेट आपको अलग अलग सरकारी दस्तावेजों में भी मिलती है। और 5 फरवरी को ये आंदोलन वापस ले लिया गया था। और यानी चौरी चौरा घटना है वो 4 फरवरी को होती है, आंदोलन वापस 5 फरवरी 1922 को लिया जाता है। नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता, यहाँ लोथल के बारे में पूछा है तो 20 में जो राइट आंसर आपका हो जाएगा option C S R Rao ने लोथल में खुदाई है वो करवाई थी। नेक्स्ट है भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है? तो यहाँ पर भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप है सुदूर दक्षिण की यहाँ पे बात हो रही है तो ग्रेट निकोबार हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी है वो हो जाएगी आपकी option B Mount K two Godwin Austen भी इसको बोलते हैं। ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। यानी जो कारा काराकोरम है और काराकोरम लद्दाख जास्कर ट्रांस हिमालय का पार्ट है। नेक्स्ट है वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? तो वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? वो है सतलज। सतलज का उद्गम है वो तिब्बत से होता है। और जो सतलज है इसको पूर्ववर्ती नदी भी कहते हैं क्योंकि ये जो हिमालय नहीं था उससे पहले भी उसी रास्ते से उसी तरफ से प्रवाहित होती थी। और जब हिमालय बनता गया तो इसने पहाड़ियों पर श्रृंखलाओं के बीच से ही अपनी जगह बना ली और ये उसी इलाके से अभी भी प्रवाहित होती है, तो इसलिए इसको पूर्ववर्ती नदी कहते हैं। नेक्स्ट है खादर और बांगर निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी है? तो ये दोनों जलोढ़ मिट्टियां हैं। खादर हैं ये नवीन जलोढ़ हैं और बांगर हैं वो पुरानी जलोढ़ है, लेकिन है दोनों जलोढ़ जलोढ़ मिट्टियां। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा एक भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है? यह मानसून पर निर्भर है, ये विशेषता है। कृषि पर जनसंख्या का दबाव है, ये भी है। और यह निर्वाह कृषि है, यानी अपना पेट पालने के लिए ही कृषि है, कि इसका कोई इंडस्ट्रियल रूप से उत्पादन है वो भारत के अधिकांश क्षेत्र में नहीं होता, अभी होने लगा है। तो ऑप्शन सी भी इसमें सही है और इसमें जो सही नहीं है वो है ऑप्शन डी।
तो ये मुख्य विशेषता नहीं है, कहीं कहीं ये हो रहा है लेकिन मुख्य विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है? तो कृत्रिम बंदरगाह इसमें से है 26 में राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चेन्नई है ये कृत्रिम बंदरगाह है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं 27। तो 27 निम्न में से किसने 1935 में संविधान सभा का सुझाव है वो प्रस्तुत किया था? तो 27 right answer option D M N Roy, M N Roy ने संविधान सभा का प्रस्ताव सुझाव है वो दिया था। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने के संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग के रूप में उल्लेखित हैं? अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा, तो ये पार्ट है डीपीएसपी का, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। और ये 51 में, आर्टिकल 51 में इस अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रावधान है वो किए गए हैं, तो डीपीएसपी का ये पार्ट है और संविधान का भाग चार है। नेक्स्ट है, राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति हैं वो भारत में राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष हैं वो होते हैं, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संसद के खर्च किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? तो संसद के खर्च हैं वो नियंत्रित किए जाते हैं, थर्टी में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है। तो देखिए लोकसभा में आरक्षण है नहीं है, राज्य विधानसभा में आरक्षण है नहीं है, तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। पंचायती राज निकायों में यहाँ के आरक्षण का जो बिल है वो लाया जाता है लेकिन कभी पारित नहीं हुआ अभी तक, तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन सी हो जाएगा। तिहत्तरवें व चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के द्वारा जो ग्यारहवीं बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें क्रमशः उनतीस और अठारह विषय हैं, उनमें और पंचायती राज से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान में शामिल कर दिए गए। भाग नौ नौ का में उसमें महिलाओं को थर्टी थ्री परसेंट आरक्षण की व्यवस्था है वो की गई है। तो किस आर्टिकल में की गई है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो वो होते हैं भाई प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? तो देखिए कृषि, सहकारिता, उद्योग या कोई भी नहीं। तो यहाँ पे पूछा है थर्टी थ्री में आपसे पूछा है प्राथमिक क्षेत्र में आती है कृषि, ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ये आपकी आएगी सेकेंडरी सेक्टर में। तो थर्टी थ्री और राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और कितना योगदान है एग्रीकल्चर का अभी भी जीडीपी में? तो सिक्स सोलह परसेंट योगदान जीडीपी में कृषि क्षेत्र का है। और कुल निर्यात में यानी टोटल एक्सपोर्ट में, भारत के टोटल एक्सपोर्ट में एग्री एग्री प्रोडक्ट का जो पार्ट है यानी उस एग्रीकल्चर का जो हिस्सा है वो दस परसेंट है।
नेक्स्ट है, भारत में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार किसके पास है? तो थर्टी फोर का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत सरकार के पास है। नेक्स्ट है 2001 और 11 की जनगणना के बीच भारत की जनसंख्या में कितनी वृद्धि हुई है? 35 में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 17.70 परसेंट की वृद्धि है वो 2001 की तुलना में 2011 में हुई है। और जो 2001 में जो वृद्धि थी उससे पूर्ववर्ती 10 वर्षों की तुलना में वो 16.8 परसेंट थी। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? तो सीएसओ के द्वारा की जाती है। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, सीएसओ। नेक्स्ट है, समुद्र जल का औसत खारापन होता है, तो औसत खारापन है वो होता है 3.5 परसेंट। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल यानी जैव निम्नकरणीय सामग्री नहीं है, यानी इसको स्वतः ही वो नष्ट नहीं होता है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम फॉइल है, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल में आता है, यानी बायोडिग्रेडेबल है वो नहीं है, बाकी सब बायोडिग्रेडेबल हैं, तो इस ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में क्या, निम्न में से क्या जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता है? तो इनमें से क्या है जो जलीय प्रदूषण में योगदान प्रदान है वो नहीं करता है? थर्टी नाइन में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ओजोन है, ये वायु प्रदूषण से संबंधित है ना कि जल प्रदूषण से। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे पर्ण, किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में गिरावट है वो आई है? तो ये आई है। फोर्टी का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाए, गंदे पानी का सही से निपटान न करना। नेक्स्ट है, पराध्वनिक गति का मापन किसके द्वारा, किस इकाई के द्वारा किया जाता है? यहाँ पे हो रहा है पराध्वनिक पूछा है, तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा, मैक, मैक के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, प्रकाश के पथ में एक वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है, तो 42 में राइट आंसर हो जाएगा अपारदर्शी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक रेडियोधर्मी तत्व है वो नहीं है? 43 right answer option D, cadmium है, ये रेडियोधर्मी तत्व नहीं है, बाकी यूरेनियम और रेडियम, थोरियम ये रेडियोधर्मी तत्व में आते हैं। और थोरियम है ये केरल में बालू है, केरल में बालू पाई जाती है, उसमें ये पाया जाता है। नेक्स्ट है, पीतल मिश्रण है, तो पीतल किन का मिश्रण है? 44 में राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जस्ता एवं तांबा का मिश्रण होता है पीतल। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? तो ये होता है वर्णांधता, ऑप्शन डी। लेकिन इस बीमारी की, इस प्रॉब्लम की वाहक हैं वो महिलाएँ होती हैं, लेकिन ये बीमारी है वो दिखती पुरुषों में है, यानी वो प्रकट होती पुरुषों में, वाहक उसकी महिलाएं होती हैं। तो ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विटामिन की कमी से रिकेट्स बीमारी है वो होती है? तो 46 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स बीमारी है वो होती है। तो विटामिन डी दो तरह की होती है, एक होती है आर्गी कैल्सीफेरॉल, एक होती है कोलो कैल्सीफेरॉल। तो दोनों ही विटामिन, दोनों ही प्रकार की विटामिन डी है वो बहुत शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन जो धूप से मिलने वाली विटामिन डी है वो किसी और खाद्य पदार्थ से प्राप्त नहीं होती है, इसलिए धूप में बैठना बेहद ज़रूरी होता है सुबह, क्योंकि धूप से मिलने वाली जो विटामिन है, धूप से विटामिन क्या मिलती है, धूप जब स्किन के ऊपरी परत पर पड़ती है तो स्किन की ऊपरी परत है वो विटामिन का निर्माण है वो करती है, और वो केवल सूरज की धूप से ही करती है, बाकी किसी से नहीं करती। इसलिए सूरज की धूप लेना बहुत ज़रूरी होता है। आप चाहे कितनी भी विटामिन डी की टैबलेट खा लें, कुछ भी खा लें, लेकिन सूरज की धूप वाली विटामिन डी की पूर्ति आपको कहीं से भी नहीं होने वाली है, इसलिए वो ज़रूरी होता है धूप में बैठना। तो ये दो टाइप की विटामिन डी होती है, आर्गे कैल्सीफेरॉल और कोलो कैल्सीफेरॉल। नेक्स्ट है, नीचे दिए गई सूची ऐसी आकृतियां सम्मिलित हैं, तो इनमें से कुछ वैनिष्ट या सामान्य हैं, तो बताते हैं इसमें क्या है। बेलन, घनाभ, गोला, प्रिज्म, पिरामिड, घन। नीचे दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प की पहचान करें जिसे इस सूची में भाग के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो 47 में राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी शंकु। 47 शंकु। नेक्स्ट है, किसी निश्चित कूट भाषा में यदि ब्रेक्स को इस रूप में लिखा जाता है तो क्लच को इस रूप में लिखा जाता है, तो उस शब्द में व्हील्स को किस रूप में लिखा जाएगा? तो 48 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 48 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो इसको ऑप्शन डी में जैसे है उस तरीके से इसको लिखा जाएगा। तो इसमें लिखा कैसे जा रहा है, जैसे बी, बी की जब बी को आप माइनस वन करेंगे तो ए आ रहा है, और इसमें आगे का स्थान चेंज करेंगे, यानी आर की जगह टी किया गया है, एक स्थान अदला बदली करके इसको माइनस, पहले माइनस वन हो रहा है, फिर माइनस टू होगा, फिर माइनस थ्री, और स्थान है वो एक दूसरे के बदले जा रहे हैं। तो इस तरीके से ये सीरीज है बन रही है। तो इसी तरीके से इसमें ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 49, 19 जनवरी 2018 को शुक्रवार था और 19 जून 2019 को किस किस दिन पड़ेगा? तो 49 में राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बुधवार। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, निम्न में से निम्नलिखित में चार कथन उसके बाद चार निष्कर्ष दिए गए, चिन्हित करें कि कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों को निश्चित रूप से अनुसरण करता है करता है भले वे समान रूप से ज्ञात तथ्यों से भिन्न हो। तो यहाँ पर कथन क्या है, सभी कुत्ते बिल्लियाँ हैं, कुछ बिल्लियाँ बाघ हैं, सभी बाघ शेर हैं, कोई शेर गधा नहीं है। निष्कर्ष क्या है, कुछ बिल्लियाँ कुत्ते हैं, सभी शेर बाघ हैं, कुछ गधे बाघ हैं और कोई बाघ वो है वो गधा नहीं है। तो 50 में राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का तो वो हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी तो इसमें पूछा क्या है? ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। केवल निष्कर्ष ए और डी है वो अनुसरण करते हैं, बाकी हैं वो अनुसरण है वो नहीं करते हैं। तो ये आपका 50 प्रश्न का अनिवार्य प्रश्न पत्र का mock test था जो सभी को करना है। बाकी एसएसटी का mock test भी आज आपको ज़रूर मिल जाएगा, तो इस सीरीज़ को फॉलो ज़रूर करते रहें। आप प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए, thank you.